Hello and welcome my dear soul family. कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सभी अपने घरों में खुश होंगे और अपनों के साथ सुरक्षित होंगे। आज की रीडिंग में हम देखने की कोशिश करेंगे कि आपके पर्सन की तरफ से आपके लिए क्या लव मैसेजेस हैं। जानने की कोशिश करेंगे कि इस वक्त उनके मन में, दिल में, दिमाग में आपके लिए क्या चल रहा है और ये भी जानेंगे कि आने वाले टाइम में वो क्या नेक्स्ट मूव ले सकते हैं। शुरू करेंगे आज की रीडिंग एंजल्स को thank you कह के। सबसे पहले तो उनकी तरफ से लव मैसेजेस देख लेते हैं। You are so dependable and trustworthy. When I need to cry you lend me a shoulder and a tissue. देख लीजिए, आपको बहुत ज़्यादा आप पे ट्रस्ट करते हैं ये पर्सन, इसीलिए आपको अपनी सारी बातें बताते हैं, सारी चीज़ें शेयर करते हैं। और ये उस टाइम को याद कर रहे हैं जब वो कभी भी किसी भी मुसीबत में होते थे, आप हमेशा उनका सपोर्ट बन के उनके साथ खड़े होते थे। You are always on my mind, I just can't do without you. हमेशा आपके बारे में ये सोचते हैं, इस वक्त भी आपके बारे में सोच रहे हैं। You are the one who holds the key to my heart. हमेशा आपके लिए उनके दिल में एक स्पेशल प्लेस रहेगी। उनके दिल का चाबी आप ही हैं। You can read my inner most thoughts. उनके बिना बोले ही आप उनकी सारी बातों को समझ जाते हैं। कुछ ऐसा ही कनेक्शन है आप दोनों के बीच में। You at least pretend you are going to do what I suggest. जो भी वो कहते हैं आप उनका सजेशन मानते हैं और उनकी सारी बातें मानकर उनको रिस्पेक्ट देते हैं। उस बारे में ये पर्सन सोचकर आपको याद कर रहे हैं। आइए देखते हैं आप दोनों के रिश्ते में आगे क्या होने वाला है। Bring love into the situation. Okay, camera focus करिए। कम्युनिकेशन इज़ द की. बहुत ही बढ़िया बढ़िया कार्ड्स आ गए हैं, देख लीजिए। Bring love into the situation, इसका मतलब ये क्या है? अगर आपको ऐसा महसूस हो रहा है कुछ दिन से कि मुझे अपने पर्सन को कॉल या मैसेज करना चाहिए, तो आप ये समझ लीजिए कि यही सेम चीज़ आपके पर्सन के दिमाग में भी चल रही है। जो आप दोनों के बीच में सेपरेशन हो गया है उससे दूरियां तो आई हैं, लेकिन प्यार भी कहीं ना कहीं बढ़ा है। अगर आप देखेंगे पिछले कुछ समय में आपको ऐसा लग रहा होगा कि आपको ना अपने पर्सन से बात करने का बहुत ज़्यादा मन कर रहा है, और वो इसलिए कर रहा है कि आपके पर्सन ना अब आपके पास आने के लिए बिल्कुल रेडी है।
देख लीजिए, you can read my inner most thoughts और उसमें आ गया है कम्युनिकेशन इज़ द की। अब देख लीजिए, जब आपके पर्सन आपके पास आएंगे तो वो जो टाइम होगा ना, वो बहुत ज़्यादा अनएक्सपेक्टेड टाइम होगा। जब आप उनको एक्सपेक्ट भी नहीं कर रहे होंगे कि वो आएंगे और आपसे बात करेंगे, उस समय हो सकता है ये आपको बिल्कुल एकदम से कॉल या फिर मैसेज कर दे और आप बिल्कुल शॉक हो जाए नंबर देख के कि इतने सालों बाद अचानक। लेकिन प्लानिंग तो सालों से चल रही है। कहीं ना कहीं मुझे लगता है आपके पर्सन सही समय का इंतज़ार कर रहे हैं। हो सकता है आपके लिए आने वाले एक हफ्ते में या फिर दिसंबर में या फिर नवंबर एंड में कोई स्पेशल डेट हो जहाँ पे ये पर्सन इंतज़ार कर रहे हैं, स्पेशल टाइम चूज़ करके बात करने का बहाना मिल जाए इनको। Confidence is your key to success. क्योंकि ये पर्सन अभी बहुत ज़्यादा डरा हुआ महसूस कर रहे हैं और इनके पर्सन के, इस पर्सन के मन में ऐसा आ रहा है कि क्या मुझे बात करनी चाहिए, इनके मन में बहुत ज़्यादा डाउट्स बढ़े हुए हैं। तो एक बार ये इनको अगर कॉन्फिडेंस आ जाता है तो तभी ये आपके पास आके कम्युनिकेट करने के लिए रेडी हो पाएंगे। लेकिन इनके मन में जो है कम्युनिकेशन का जो है ना आइडिया, वो बहुत टाइम से चल रहा है। ओके, ट्रैवलिंग का कार्ड आ गया है। हो सकता है आपके पास ट्रैवल करके आएँ क्योंकि आप दोनों लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप में थे या फिर दोनों एक दूसरे से बहुत ज़्यादा दूर दूर रहते हैं और ट्रैवल करके एक दूसरे के पास आते थे एक दूसरे से मिलने के लिए। तो यहाँ पे ट्रैवलिंग का कार्ड यहाँ पे डेफिनेटली लग रहा है, या फिर मुझे ऐसा लग रहा है या आपके पास आएँ और आपसे रिक्वेस्ट करें कि आप मेरे साथ चलें और फिर कहीं और मतलब दूर जाके आप दोनों के बीच में बात हो। ओके, यहाँ पे आ गया है two of cups. Two of cups आ गया है, जिसका मतलब ये है कि बहुत जल्दी आप दोनों की बातचीत होने वाली है। और जब ये बातचीत होगी तो मुझे ऐसा क्यों लग रहा है कि आप किसी ऐसी जगह जाएंगे जहाँ पे बहुत ज़्यादा खुला आसमान हो या फिर आपकी पसंद की कोई जगह हो जहाँ पे आप पहले भी गए हों, ऐसा लग रहा है। मोस्ट ऑफ द केसेस में मुझे ऐसा लग रहा है कि पहले भी जा चुके हैं और आप दोनों वहाँ पे तब गए होंगे जब आप दोनों के बीच सब कुछ सही था। तो दोबारा से वहाँ जाके आप दोनों के बीच में बातचीत हो सकती है और वहाँ पे बहुत खुल के आप दोनों एक दूसरे को एक, एक दूसरे के इमोशन जो है आप एक्सप्रेस कर पाएंगे। किंग ऑफ कप्स फिर से आ गए इमोशंस का कार्ड। ये आपको बताने वाले हैं कि कैसे इन्हें इन्होंने अपने इमोशंस को बहुत ज़्यादा बहुत दिन तक छुपा के रखा, जिससे वो घुट रहे थे अभी तक, और कहीं ना कहीं ये मौका ढूंढ रहे थे आपसे बात करने का, अपनी दिल की फीलिंग्स को एक्सप्रेस करने का। और इनको कहीं ना कहीं इस बात का रियलाइजेशन भी हो गया है कि इनसे बहुत बड़ी गलती हो गई है, बहुत बड़ी गलती हो गई है, जिसको सुधारने के चक्कर में इन्होंने कई रातें ये तो सोए भी नहीं हैं। ओके, यहाँ पे कार्ड आ गया है डेविल का। डेविल का कार्ड आ गया, इसका मतलब समझ रहे हैं, ये आपको उस दिन बताएंगे थर्ड पार्टी के बारे में और ये भी बता सकते हैं कि आखिर उस टाइम हुआ क्या था जिस वजह से आप दोनों का सेपरेशन हो गया। ऐसा लग रहा है आपके पर्सन आपको बहुत सारी चीज़ों के बारे में खुलासा उस दिन होने वाला है कि ऐसी कौन सी मजबूरी थी जिसकी वजह से आपके पर्सन के जो हाथ जो है बंधे हुए थे। ऐसा भी हो सकता है ये पर्सन आपको बताएं, जी हाँ, जो आप सोच भी नहीं सकते।
एक्चुअली यहाँ पे किंग ऑफ कप्स आया है, अगर आप ध्यान से देखेंगे तो फिर यहाँ पे सिक्स ऑफ पेंटिकल्स भी आ गया है। इसका मतलब ये है कि आपको ये उस दिन हो सकता है कि थर्ड पार्टी के बारे में बताने की भी कोशिश करें। जी हाँ, ऐसा लग रहा है ये बोलने वाले हैं कि मैंने बहुत लोगों के साथ बहुत सारा अपना कीमती वक्त जो है ज़ाया कर दिया, जिसकी वजह से मुझे शुरू शुरू में तो ऐसा लगा कि सब मेरे अपने हैं, सभी मेरा बहुत ज़्यादा ख्याल रखते हैं और अब जो है लाइफ जो है आगे की ओर बहुत ज़्यादा खुशनुमा हो जाएगी, हम दोनों का सेपरेशन हो गया, हो सकता है लाइफ में मुझे कोई नया मिल जाएगा। लेकिन मेरी हुआ मेरी सोच से परे, बिल्कुल ऑपोजिट। यानी कि जब जब ये किसी से भी मिलते थे वो ये बात समझ नहीं पाते थे कि वो इंसान उनके फ़ायदे के लिए ही आए हैं इनके पास, इनका कोई फ़ायदा था तभी ये आपके पर्सन की लाइफ में आए और अपना काम होने के बाद ये निकल लिए, खा पी के निकल लिए। लेकिन आपके पर्सन ने उसी दौरान बहुत सारा अपना टाइम गंवाया है, अपनी फीलिंग्स को दूसरे दूसरे अलग अलग गलत गलत लोगों में इन्वेस्ट करके इन्होंने बहुत कुछ खोया है, जिसकी वजह से इनको बहुत सारी सीख भी मिली है। तो इसीलिए ये कप पकड़ के एकदम से सावधान होके खड़े हुए हैं और ये देखिए अपना जो पैर है वो इमोशन से दूर रख रहे हैं। यानी कि अब ये चाहते नहीं है फालतू का अपना टाइम वेस्ट करना, ये चाहते नहीं वो कप को बहुत ज़्यादा संभाल के रख रहे हैं। इसका मतलब ये है अपने इमोशंस को बहुत सिलेक्टिवली उन्हीं लोगों के पास ये जाते हैं, उन्हीं लोगों से बात करते हैं जो लगता है कि इनके लिए स्पेशल हो। ये अब टाइम वेस्ट नहीं करते और किसी के साथ फ्लर्ट करते हुए या फिर आ, किसी के साथ टेम्प्रेरी रिश्ते में भी नहीं बनना चाहते हैं। ठीक है, यहाँ पे ये बोल रहे हैं कि इनके पास बहुत सारी मजबूरियाँ थी जिसकी वजह से इनका जो ध्यान भटक गया, ये बहक गए थे, जिसकी वजह से इनके बीच में सेपरेशन आ गया और ये तक मजाल आ गई कि इनका जो है रिश्ता टूट गया। इनफैक्ट आपके पर्सन को तो ये भी लगा था कि शायद अब कभी भी ज़िंदगी में आपसे मुलाकात नहीं हो पाई थी, जिसकी वजह से ये सोच सोच कर ही आपके पर्सन बहुत ज़्यादा डर गए थे और बहुत ज़्यादा बुरा महसूस कर रहे थे और अपने आप को कहीं ना कहीं ज़िम्मेदार भी मान रहे थे। लेकिन मुझे ऐसा लग रहा है क्योंकि आपके पर्सन ठोकर खा खा के बहुत ज़्यादा मैच्योर हो गए हैं और उनको अपनी लाइफ के लेसन मिल गए हैं, तो किसी तरीके से आपके पर्सन ना ये सोचने लगे हैं कि टू ऑफ कप्स यहाँ पे एनर्जी आ गई है कि अब जो ये कप है वो सिर्फ उसको देंगे जो वो डिज़र्व करता है। अपनी फीलिंग्स को सिर्फ और सिर्फ उसी इंसान के लिए संभाल के रखेंगे जिनको ये चाहते हैं, जिनको ये अपनी लाइफ में तवज्जो देना चाहते हैं, वो है आप। यहाँ पे देख लीजिए जब भी आपके पास आएंगे, देखिए यहाँ पे भी वाटर का कार्ड आ गया, मुझे यहाँ पे वाटर साइन बहुत ज़्यादा दिख रहे हैं यहाँ पे। इसका मतलब ये है कि जब मिलने की घड़ी आ गई है ना, कम्युनिकेट करने की बारी आ गई है, तो ये पर्सन बहुत ज़्यादा इमोशनली बहुत ज़्यादा ओवरवेल्म्ड फील कर रहे हैं। इमोशंस इतने ज़्यादा हाई है आपके लिए, वही जुनून पहले वाला फिर से बात करने की कोशिश करेंगे ये आपसे। और ऐसा लग रहा है कि इस बार जब ये आपके पास आएंगे तो कोई चीज़ छुपाते हुए मुझे नहीं नज़र आ रहे हैं, बहुत ज़्यादा ट्रांसपेरेंसी रहेगी और जो भी इमोशंस अपने दिल की बात ही एक्सप्रेस करेंगे ना, वो बिल्कुल सही होगी। कोई भी चीज़ बनावटी, झूठ या फिर कोई चीज़ आपसे छुपाएंगे नहीं, पर्दा नहीं रखेंगे, क्योंकि जो उनको लेसन मिल गया ना पिछले कुछ टाइम में, तो वो जो लेसन्स ने इनकी आंखें खोल दिया, आंखें खोल दिया तो इनको समझ आ गया है कि कौन मेरा अपना है, कौन मेरे फ़ायदे के पास मेरे पास आता है, और एक चीज़ और कि किसकी बात मुझे सुननी चाहिए और पास्ट में कौन सच था जिनकी बात मैंने सुनी नहीं, तो आज ये मजाल हो गई कि मुझे बहुत ज़्यादा पछतावा हो रहा है और उस चक्कर में इनका बहुत कुछ लॉस भी हो गया। तब जब ये समझ गए कि हाँ, मुझे अपने डिसीजन जो है दिल की बात सुन के लेना चाहिए, क्योंकि हर कोई जो है दिमाग से खेलने की कोशिश करता है, हर कोई अपना फ़ायदा देखने की कोशिश कर रहा है, तो मेरे लिए जो जेन्युइन है मेरे पर्सन, वो मेरी लाइफ में वापस आ जाए, इनको और कुछ नहीं चाहिए। फ़िलहाल के लिए ये आपके पास बस इसीलिए आएंगे कि आप उनसे एक बार बात कर लें। बाकी ये सारा कुछ आप पे डिपेंड करेगा कि अगर आपको वो जेन्युइन लगते हैं, मुझे लगता नहीं है ये पर्सन कोई हार्मफुल है या फिर इस बार झूठ बोलने के इंटेंशन से या फिर गेम खेलने के इंटेंशन से आए हैं, मुझे बिल्कुल भी नहीं लगता। अगर ऐसा होता तो यहाँ पे कार्ड्स बता देते। आप जब सुनेंगे ना कि इनका रीज़न क्या था, तो मुझे ऐसा पता नहीं क्यों लगता है कि आप उनकी तरफ से उनका प्यार का प्याला ले लेंगे, और हो सकता है कि उसी बीच आप भी अपनी फीलिंग्स को एक्सप्रेस कर दें कि आपको भी उस समय कैसा महसूस हुआ था, या आप भी बता दें कि उनके जाने के बाद आपके साथ क्या-क्या हुआ। तो जो जब दोनों के बीच में बातें होगी ना, तो बहुत सारे खुलासे और बहुत सारी क्लैरिफिकेशंस आएगी कि आखिरकार एग्जैक्टली उस टाइम क्या हुआ। दोनों के पक्ष जब एक दूसरे सुन लेंगे तब आपको पता चलेगा कि एग्जैक्टली क्या हुआ था जिस वजह से आप दोनों के बीच में इतना बड़ा सेपरेशन का टाइम आ गया। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसी से रिलेटेड एक न्यू वीडियो आ गई है, जल्दी से जाके देख लीजिएगा, मिस मत कीजिएगा। कमेंट सेक्शन में आप दोनों को, यानी कि आप में से कोई भी जो वीडियो देख रहे हैं, वो दोनों के नाम का पहला पहला अक्षर लिख के ज़रूर जाइएगा, ठीक है। देखते हैं किस कमेंट को हार्ट मिलता है, उनके लिए मैं स्पेशल प्रेयर ज़रूर करूँगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए यही बोलूँगी, God bless you and love you all.